बुद्ध समाचार का साथ नुम्मेनी रेडी मिक्स पंक्रीट प्राली नमस्कार बुद्ध समाचार मा स्वागत छा सुरू मा मुख्य समाचार चालू आर्थिक बर्श सकेना अब 27 दिन बाकी हाल समा एक खर्ब चालीस अर्ब सोरा करोड 45 लाख मात्रे पुजिगत खर्चा सरकारली अपेक्शाकिर तुरूप मा बिकास निर्मार को काम मा खर्च करन सकेना बुट्टलूप महा नगर पालिका द्वारा क्रेशी उपज थोक बजार मा अनुगमन फल्पिल को नमुना संकलन गरेर प्रयोग साला मा परेक्शन रह तंसी नगर पालिका को आगा मी आर्थिक बर्स उना नसियो शिको निगी तथा कारिक्रम नगर सभाम पिस बनेको छ हम्रो यूंडार परिवार सबको छ मन मन मा यूंडार परिवार सानचा नामचा सफल ताले दच्यालाई चुमचा विस्वासा मायाँचा यूंडार लेले सबनाई खुसी दिन छा ग्रहाखर संग को सम्मन्धलेने बनेको छ हम्रो यूंडार परिवार यूंडार परिवार नेहाँ आपसेंट माम एती देरे बच्चा अरो आपसेंट बीमारी जुन फईली राकोचा एक बाट और कोलाई कसरी लडने विमारी संगल लड़नूछा बने विमार फइलाए वाईरस संगल लड़नूच जुन छुदा खेरी पनी फईली छा तेसाई ले बारं बार लाइफ़ बौए वाईरस फायटर यसले वाईरस संगल लड़नच रत पाइला शुरक्षा गत्छा संसार के नमबर वन सेलिंग जंप प्रोटेक्शन सोब प्रै प्रतिसत का आधारमा हेरदायो 37,07 मात्री हो सरकार ने बिकास निर्मार को काम मा होने खर्च बड़ाउने र तेसका लागी सबय उपाय अबलंबन गरने भने पनी तेस अनुसार हो न सके को सैना अर्थमत्री जनार्दन सर्माली मासिक 10 प्रतिसत बराबर को खर्च गरने घोष्णा गरनु भाय को थियो यदेपी घोष्णा अनुसार काम होना सके ना आगामी आर्थिक बर्समा तो कि ये अनुसार को खर्च गराउना का लागी सबय उपाय अबलंबन गरने द्रेड़िता बेक्त गरनु भाय को थियो सरकार को खर्च को हिसाब किताब राखने महालेका नियंत्रक कार्यालेका अनुसार सरकार ले अपेक्ष्या क्रित रुप मा विकास्ट निर्मार को काम मा खर्च गरना सके कुषईना एही आसार चार गते सनिबार सम्मा सरकार को कुल खर्चा 64.55 प्रतिसत बराबर भायको सां तेसमा चालू तर्फ को खर्च सबेभंदा बड़ी छां तेसका कर्मचारी को तलब भत्ता दैनेक खर्च जोड़िये को हुँँच चालू खर्च सतहतर दसमलब दोई प्रतिसत बराबर भायको सां तेसमा भनेको रू 8 खर्ब 22 अर्ब 45 करोड 65 लाग बराबर हो सरकारले चालू आर्थिक बर्चमा चालू तर्फ कोल रू 10 खर्ब 65 अर्ब 39 49 लाग बराबर खर्च गरने लक्षे राखे को थियो इसते बितियो बेवस्था तर्फ हाल समा कुल रू 91 अर्ब 37 करोड 68 लाग बराबर खर्च गरिये को सां चालू आर्थिक बर्चमा सरकारले रू 1 खर्ब 99 अर्ब 43 46 करोड 46 लाग बराबर को बजेट बितियो बेवस्था का लागी छुट आये को थियो तिसमा दात्री निकाय लाए तीरनू परने रेट को सामा र ब्याज को ही सारह है को सां सरकारले बिभिनन दात्री निकाय संगलियेको रेट तीरने बिभिननन समय सिमा होन्छ सोही आधारमा दायत्व भुगतानी गर्णू पर्षा कुल लक्षे मद्य हालसमा और चालिस दस्मलब दुई-चार प्रतिसत बराबर को बित्य वेवस्ता तर्फ को खर्च भाय कुछा सरकारले चालो आर्थिक भर्चमा कुल रू 11 खर्व ऑसी अर्भ साठी करूर 4 लाग बराबर को राजस्व संकलन करने लक्षे राखी कुसा हालसमा रू 9 खर्व और 48 अर्व 20 करूर 97 लाग बराबर को राजस्व संकलन करी कुसा यो कुल लक्षे को 80 दस्मलब 2-3 प्रदिसत बराबर हो तिसमा कर राजस्व रू 8 खर्व अठहतर अर्व तिया 30 करोड 1 लाख बराबर संकलन भायको संग येसमा मंसार लगायत का राजस्व समावेशन चालू आर्थिक बर्षमा कर राजस्व तर्व रू 10 खर्व 67 अर्व 96 करोड 25 लाख बराबर संकलन गरनी सरकार को लक्षेचा कुल लक्षे मदे हालसमा 82 दस्मलभ 24 बरति सत्संकलन भायको संतिस्थे गईर कर तर्व रू 10 below 136 लाख बराबर संकलन गरनी लक्षे राखेकुमा हाल समा रू 97 अर्व 97 करोड 96 लाख बराबर अर्था 62 दस्मलभ 94 बरति सत्संकलन भायको सं इस्ते अनुदान तर्फ रू 59 अर्व 91 लाग संकलन गरने लक्षे राखेको मां रू 13 अर्व 88 करोड 33 लाग बराबर संकलन भायको सा युकुल लक्षे को 23.17 प्रतिस अथू रूपन्धिमा असाड एक गति देखी बाल बाली कालाई कोबिड उन्नाइस बिरुद्धको फाइचर खुप लगाईने भायको सा युकुल प्रतम चरण मां जिलाका सुर पाली का मध्य लूम्बिनी सास्कृतिक तिलोत्तमा देबदह नगर पाली का रुहेडी र ओम सत्या का वपाली कामा असाड एकार गति देखी चोध गति सम्मर दोसरो चरण मा असाड पंदर देखी अठार गति सम्मर बाकी एकार ओटा पाली कामा लगाईने स्वास्ते कार्याले रुपन्धेले जनायेको सा स्वास्ते कार्याले का अनुसार खोप अभियान एक स्थाने तहमा एक चरण मा संपन गरी निसा यो खोप पांच बर्स देखी 11 बर्स सम्मा बालबाली का हरुलाई लगाई निसा स्वास्ते कार्याले रुपंधेह का अनुसार जिलामा लक्षित जन संख्या 5 वर्षा देखी 11 वर समेरिका 1,317 जनालadem फाइजर खुब लगाईने सरमाली पांस देखी 11 वर्ष उमेर्का बालबाली का को तो थ्यांक लिस सके को रा सबीको सहयोग ले पुर्ण खुब लगायरा रूपन धिलाई नमुना जिल्ला बनाओने बता अनुभाई प्रमोक लगायत सरकार वाला अरुगा आमीले ओरिंटेशन गरें यसमा आमी संगा एक्चुल रूपमा पांस बर्ष देखी 11 वर्ष समका बालबाली का कती शन बन्लीकुरू आमीले तथ्यांक लिये का छों माइकरू प्लानिंग गरे का छों ते अनुशार वहाँ सबैको सप कोटले आमी भली काथी नवरूआं 5,11 को लाइपिनी आमीले पूर खोप लगायर रूपने जिल्ला ले उडरा नमूना बनाऊना चाहांच फाइजर बायो एंटेक खोप COVID-19 बिरुदध को खोप हो योखोप जर्मन बायो टेकनोलोजी कमपनी बायो बायो न्टेक ले अमेरिकन कमपनी फाइजर को सहकारिये मा विकास करिये को यो खोप को प्रभाबकारिता 91 प्रती सत्रहये कु अध्ययन ले देखाये को सहां यो खोप बिश्ण स्वास्ते संकटनले आपत कालीन प्रयोग का लागी सुचिकरिध करी कुशां यो खोप निपालमा प्रयोग गौन और सदी वेवस्ता विभागली अनुमती प्रधान गरी गाउपाली का अध्यक्षे गया प्रसाद बरैली आइत बार सुचना जारी गर दे पालीकामा सार्बजनिक बिदा दिये को हो गाउपालीका अध्यक्षे बरैको हस्ताक्षे गरीन जारी गरिये को सुचनामा उपादक्षे आसा सिंको दे वर नाता परने बेक्तिको आयत बार सबारी दुरघटनामा दे वरनी नाता परने को स्थानी या तो हमा कतील territory जन कीवाई है प्रती जबाफ हीन छन भने पुस्टी गर्शन चो तर्फी आलो चना हुदा समित मर्चवारी ले बिदाबारे अन्य कुने प्रती किरिया दिये कुश है नुद्ध समाचार मा समाचार को सलसिला बाके ने शा तरेती बेला पालो भाय कुशा छोटो विश्ट्राम को बुटवल लाइन्स आखा अस्पताल लाइन्स चोक बुटवल आखा जीवन हो स्वस्त आखा समनत जीवन हरेक नागरी को चाहा ना हो बिगत लाम समय देखी विशिसग्य डाक्टर बाट चेक जाज हुने गरी सम्पूर्ण उपचार गराउदे आयको येस अस्पताल मा फेको प्रविदी बाट आखा ओप्रेशन गरी हजारों ना गरेकले द्रिश्टी पाई सके का छन। हमा लागने रोगबाटा हमी सबै जोगियों। हमा लागने एड्मन सीटी हस्पीटल प्राली तपाई को साथ मा छा। अंग्रेज हरुलाई पराश्ट गरेको बुटवल के गौराव जीदगाडी किल्ला बाटा नजीके गईरे पैट्रोल पंप अगाडी एड्मन सीटी हस्पीटल प्राली। विविन्न विशसक्य सेवा सहित हर जोर्नी मेरू दंड नसा बाथ रोग इस्पाइनल एबं जोर्नी प्रत्यारुपड आईशियू तथा एनाईशियू सेवा लगाए सेवा मा समार पीच्छ। 24 गंडा एमर्जंसी सेवा सहित अब रोग को पहिचान र नीदान का लागी। बाहिर होईना एड्मन सीटी हस्पीटल में जाओ। वेस्त्रित जानकारी का लागी एड्मन सीटी हस्पीटल प्राली बिट्वल तेरा जितगाडी रुपं देही। पोन सुन्य एक हतर चार पईतालीस पान से बावन्न र मोबाईल अंठानबे चार उनांतीस सुन्य सोत हतर त्रीपन्न केवेर को विस्त्राम पच्छी फेरेपनी स्वागत्छां बुद्द समाचार मां बाकी समाचार सुरुगन्वगी मुखे समाचार। चालू आर्थिक बर्श सकीना अब 27 देन बाकी हाल समा एक खर्व चालीस अर्व सुर करूर पईतालीस लाग मात्रे पोजिगत खर्चा सरकारली अब एक्षेक रेत रुपमा बेकास निर्मार को काम मा खर्चा घर न सकेना। बोचलू पुमा नगर पालीका द्वारा क्रेसी उपस्तोक बजार मा अनुगमन फल्फल को नमुना संकलंगर र प्रयोक्साला मा परेक्शन। र तांसे नगर पालीका को आर्थिक बर्सा उनाना सी आउसी को निगी तथा कारिक्रम नगर सभामा पिस। बोद्दस मा चार मा अब 22 मा चार। अबित्रा देवियार्याल को नेत्रितोमा उपमहानगर पालीका का कर्मचारी खाधिय प्रविधी तथा गोड नियंत्रन कार्याले उपभोगताहित सम्रक्षन मंस्र नगर प्रहरी को टोलीले अनुगमन गरीको हो। अनुगमन को क्रमा बजार मा बेक्री मा रहेको आप्र मौसम को नमुना संकलन गरीर खाधिय प्रविधी तथा गोड नियंत्रन कार्याले भई रहवा को ल्याब मा परेक्षन गरीये को संकलन गरीये को नमुनालाई परेक्षन गरीये को खाना योगिया रहेको महानगर पाडी काले जनाये को संकलन गरीये को परेक्षन गरीये को फल्फुल मा कार्वोनेट र अर्गानो फर्स्ट को मात्रा अठार देखी 31% सम्म रहेको पाईये को संकलन गरीये को अपभोग गर्न योगिया मानीने कारियाल प्रमुक अर्याले उपभोगतालाई सोच्छ फल्फुल तरकारी तथा खाध्यानना उपभोग गरने अधिकार को सुनिश्चित गरना का लागी बजार को अनुगमन गरिये को बताउन भाई प्रमुक अर्याले उपभोगतालाई सोच्छ फल्फुल तरकारी तथा खाध्यानना उपभोग गरिये को बताउन भाई तरकारी तथा खाध्यानना उपभोग गरिये को बताउन भाई प्रदेश का अधियक्ष तेशकुमार पाठक ले उपभोगता को हित सम्रक्षन का लागी अनुगमन लाई स्थानिया सरकार ले निरंतर तादीनु परने बताउन भाई स्थानिया सरकार संचालन अईन बजार अनुगमन को ब्यवस्ता गरिये कोश तांसिन नगर पालिका को आगा में आर्थिक बर्स उनान सी असी को वार्षिक निती तथा कारिक्रम एगारों नगर सभामा आईतबार पेस करिये कोश नगर प्रोमुक शंतूस लाल स्रेश्टा को आगरहमा उपप्रमुक प्रतिक्ष्या गाहा सिंग जालीले निती तथा कारिक्रम सभामा पेस करनुपाय कोष नगर प्रमुक्स रेस्टाले चालो आर्थिक बर्सका लागी तर्जुमा गरी एका कारिक्रम तथा योजना हरू कारेंडवेन को अंतीम चरण मार हैको र चालो आर्थिक बर्सका लागी पारित निती तथा कारिक्रम र बजेड कारेंडवेन को अहिले समको समिक्षय गर्दा समस्टी गत योजनार कारिक्रम हरुको उपलब्दी संतोस्चनक रही को बताऊन भय सुबेवस्तित पुर्वाधार पहिचान मुलक उत्पादन रहरीत बाताबरण युक्त परिये टकिया समाविशी संस्कृतिक नगर को नारा सहित बिकास र सम्रिधिको परिकल्पनालाई साकार पार्ण नगर पालिकाको ब्रिहत नगर बिकास योजना का अधारम समेथ निती पसात बस्ती स्तर ओडाय स्तर बिशेगत समीती बजेट तर्जुमा समीती हुदेई आउने योजना हरुलाई दिर्ग कारीन लक्ष ओ देश से संग तादाम्यता मिलाई प्राथमिक्ता क्रम निर्धारन गरियेको साँ नगर पालिका को निधित था कारीक्रम तर्जुमा गर्दा नागरिको सहभागीता लाई प्राथमिक्ता मा राखियेको उपप्रमुक सिंग जाली बताउन भाई अगिलो बर्स उना इस करूड घाटा बजेट बने कुर तांतुन गर्दा पनी 15 करूड अहीले पनी घाटा रह प्रभाबकारी बनाउन चालो आर्थिक बर्समा प्रदान गरियेको उड़ा अस्तर को बजेट लाई दोब्बर भंदा बड़ी हुने गरी बिनियोजन गरियेको सा स्रोतका अनुसार अगिला बर्समा 45 देकी 55 लाग थियो बने आगामी बर्स 91 लाग देकी 110 लाग समा जालीले सुसासन तथा सस्तागत बिकास आर्थिक बिकास राजस्वा विब्रेदी परियेटन तथा सास्कृतिक क्रिसी बिकास तथा पसुसेवा सहकारी नियमन्र प्रवर्दन युवा रोजगार तथा स्वरोजगार का विशेमा प्रस्तूत कनुभाई दांग मां बाटो खन्ने क्रम मां गार्डे को अबस्था मां फिला परिकुसिक का परिक्षन का लागी पुरात तुव बिभाका अधिकारी दांग आउनों होने भाय को सा जिला प्रहरी प्रमोक स्पी शुरेस काफलेले पुरात तुव बिभाग का मानेश संक कुरा भई रहे को होदा उनी हरू छिटेई दांग आवने रती पुरातात्विक महत्व का सिखा हरू परेक्षन होने जानकारी दिनु है पुरात तुव विभाग का प्रभक्ता राम बहादुर कुवर ले सिक्का भेटिये को जानकारी विभाग लाया आयकोर एक दुई दिन में परेक्षन का लागी टोली जाने बतानु है गतबुदबार दिवसो तुल्सीपुर उपमाहानगर पालिका उनारमर चार रक्षया चोर इस्तित सीमरा टोल को खेत हुदेई बाटो को नया ट्रैक खन्नेक रम्मा कसोडी मा राखेर गाडिका अवस्तामा अईतिहासिक चादीका सिक्का जेसीबी चालक सुबास संद्र चो राठिका प्राचिन सिक्का मध्यो गाडिका अवस्तामा सिक्का फेला पारे पसे निकालनेक रम्मा श्रीतीन लेखे को सात वटा सिक्का खसे पसे जेसीबी का सहँ चालक ले तिस्सिका अफनो घर मा लगिड़ा राखे को इलाका प्रहरी कार्याले तोलसीपूर का प्रहरी निरिक्षक बखत बहादुर साहीरे जानकारी दिनुभा सल्यान कपूर कोटका और का जेसीबी चालक राजन खड़कालाई सहमती अनुसार चोधरीले भाग बंडार न गरे पछी उने खड़काले जग्गा धनी सोबा बंड इसके को साथ बुद्ध समाच्यार मा समाच्यार को सल्सिला अजेपनी बाकिशा तरेती बेला फिरीपनी पालो भाय को साथ छोटो विस्राम को अवा डुक का हुनोज देरे समय देखी पर्तिच्या गरियेको विस्व पर्षित डलान परविदी अवा रुपन्दे माई स्तापित वयेको छा न मिस्त्री को समस्या न सीमेंट गीटी बालुआ खोजनेर राकने ठाउंको समस्या न ता चुईने भदकीने न फिनिसिंग के समस्या दीन भरी लागने काम मात्र दुई गंटा मा तमाम गुड़ाइस्तरियाक ओपिसी सिमेंट धोयेको गीटी बालुआ बाट रेडिमिक्स कंक्रीट तयार गरी घर पूल बाटो तता अन्ने सम्रचनारू तयार गरी बर्षन सम्माठ धुक्का हुनो लुम्बेनी रेडिमिक्स कंक्रीट लाए घर धलान गरे जिन्दगी भरीको लागी धुक्का भाई तपाई धुक्का हुनोज गुड़स्तर लुम्बेनी रेडिमिक्स कंक्रीट प्राली तिलोत्तमा बाहरा मंगलापुल रुपन देही फन नमर 01.563.301 अन्टानापे 57.359.60 अन्टानापे 0.229.90 लुम्बेनी रेडिमिक्स कंक्रीट प्राली एक विश्वास को नाम हो बोनम एक परतिस्ठा को नाम हो बोनम औनी ग्वालिटी को नाम हो बोनम हजोर पोनम फर्निसिंग आन्ट डेकोर प्लेस मा तपाईले पाउन होने छा रास्टिय तथा अंतरास्टिय ब्रांट का आकर्शक सोफा पर्दा, गार्पेट, डराज, ताइलिंग टेबल सेट, लक्जरियस बेड, आरमदाई मैट्रेस रो अफिसियल कुर्ची तथा टेबल हरू फर्निसिंग को दुनिया मा लार्जेस्ट क्वान्टिटी अनी हाईएस्ट क्वालिटी को नाम हो पुनम फर्निसिंग आन्ट डेकोर प्लेस सैनामेन दुई काली का चोग पुनम गिरिल भायको नीजी भवन मा प्रोपराइटर परदीप गवतम जुना गेवाले मोबाइल अन्ठानेवी चारपचहत्तर एकानबे 222 अन्ठानेवी सुन्ने चवत्तर शब्विस 305 स्वक्ष शुन्दर मनुरम बातवणमा आर्शियस क्रिसी फंद्वारा संचालित आर्शियस फिस्रिसोर्ट हमी कहां सान्त एबं मनुरम बात बड़मा आफने फ़म द्वारा उत्पादिद ताजा माचा लोकल कुखुरा हास अर्गानिक तरकारी पाईनुक साथे फिशिंग तथा बोटिंग एबं पोखरी को बिजमा एसीर नन एसी कोठा हारू बर्थडे हल मीटिंग हल को रामरो बेवस्ता छा संचालक रमेश चंद मुराओ आर्शियस फिश रिसोर्ट छपिया चोक बात एक किलिमेटर पुर्व भाईर हाबा जाने बातो माया देविदुई अर्शियूरी रुपन देही मोबाईल 957026 आर्शे एक अंठाने सुन्ने 79708 सुन्ने पंद्र आर्शी फिश रिसोर्ट के बिरक बिस्ट्राम पची फिरिपनी स्वागत्च बुद्ध समाचार मा अब बाकिसमाचार पेशाली पुर्ण कालीन इलेक्ट्रिकल इंजिनियर गरिका रुपन्दही का एक युवाली पसुपालन बेवसाय बात मनग्य आमधानी गर्न भायको सा अर्गखाची जिलाको भुमिका स्थान नगरपाली का औरानमर एक धाका वांग स्थाय घर भई हाल बुट्वल मा बस्दे आउनु भायका युवा बेवसाय बासु भुसाली बेवसाय क पसुपालन बात दोईनिक 75,000 बडिको दुद बिक्री गर्दे आउनु भायको सा जिलाको तिलोतमा नगरपाली का औरानमर दस कांची बजार मा कामधेनु क्याटल ब्रीडिंग अन्रिसोर्स सेंटर प्राली स्थापना गर्नु भायका वाहाको भाममा अहाल साना ठुला गरेर गाईर भईसी एक से पास रोटा रहे कासन सुपा देवराली डिलिंग अन्र प्राली राज श्री डिलिंग अन्र प्राली समेच संचालन गरदे आउनु भायका वाहाली करिब 14 बर्स बिभिन्न उध्योग मा एलेक्ट्रिकल एंजिनियर को काम गर्नु भायको थियो रुपन देही मा रहे को पंचकन्या ग्रूप प्राली साइथ अन्य बिभिन्ना कमपनी मा काम गर्नु भायका वाहली आपने जमिन मुनिको पानी निकालने प्रविदी डिलिंग को काम सुरु गर्नु भायको थियो सुही काम संगसंगे भुशाल ले तिलो तमामा वेवसाई पसु पालन शुरु आद गर्नु भायको हाल सम्मा फार्म मा 40 लाग बंदा बड़ी लगानी गर्नु भायका वाहली महिनामा 15 लाग बड़ी आमदानी हुने बतानु भाय जस्मा घर्च कटायरे करीब सात लाग पचासाजार रूपायां बच थुने बासु भुशाल ले बतानु भाय ब्याबसाई दस वड़ा आमले पसु गाई बड़ा सुरू गरेको ब्याबसाई होईले सोय वड़ाम आमले मले पुरा आच्छू आमरो बजारी ग्रांड का इसाबले दोईनिक आमरो जोले 12-13 लिटर दुदाल उदवादन भाय राशा पची आमरो दुचार महिना पची महिले कमशिकम आमरो 3-4 शवड़ा गाई लिए रा कमशिकम दिनमा दोईनिक 3,000-4,000 लिटर दिनमा उदवादन गरी युवा अवरुको अवड़ा मनोसाय रामरोस बननी तरिकाले युव्यावसा सुरू गरीको रामरोस मिनात गरीशी किये हुनना बननी उदवादन मल दिने सक्छू परियाप्त बिजुली दियेको दावी गरी पनी निपाल उध्योग परी संगले गरीको अध्यन अनुसार चोंसाटी दस्मलब चार प्रतिसत उध्योग मा झेनरेटर प्रयोग मा रहेको दिखियेको जेनरेटर को प्रयोगले उध्योगो लागत प्रती महिना जंडिए चो प्रенкоटीसत बड़ेको पनी अध्यन ले जना आयको सा येस्ते ज्याप ज्याप बती ज्यादा पनी समस्या बड़ेको उध्योगी को गुनासो छां चालो आर्थिक बर्स 7890 को दोस्रो त्रोय मास सेका वदीमा उत्पादन मुलक उध्योगर सेवा छेत्र का उध्योग आवस्थाको बिस्ट्रेय ते तथ्यांक प्रती बेदन मा समीटिएको शां। 690% कामदार नेपाली रहको उल्ले करिको मा, सबै भंदा धेले सेवा छेत्रमा, 67 90 प्रादिस र कम 加म उत्पादन छेत्रमा, 90 प्रतिसत नेपाली कामदार रहका सन् अधियन मा, सहभागी हरु मध्य 65 दस्मला 5 प्रतिसद उध्योगी ले नया लगानी का लागी तयार रोहे को बताय का सन प्रति बेदन मा बजेट निर्मार र कारेन वेन प्रक्रिया तुरनात्मक अध्यन निपाल उध्योग परिसंगले चालो आर्थिक बर्सको बजेट मा दियेका प्रम पामा लेखक रस्रेजना नाम म क्रिती लोकार पन गरिये कुसां कारिक्रम मा प्रमुख अतिती बगनास काली गाउँ पालिका का अध्यक्ष सरस्वती चिंदिले जती पनी साहित्योगार हुर लाई पालपा का र राष्ट्र के गहना का रूप मा लियेको बताऊन भाया पोरिविय वांग मय का ब्याख्या था निलकंठने उपाने ले पालपा को अधिती हा सिक्त था सास्कृति को मही मालाई जलकाई लेखक राम ग्योवाली को साधना र कृती भीत्र को मर्मलाई सुक्ष्मा रूप मा प्रकास पानुख अतिहास देखी बर्तमान समका स्रस्ट पालपा कारेक्रम का बिसेस्ट थी बिस्णो खत्री ले कला सस्कृति र स्रेजना को सम्रक्ष्यन मा स्थानिय सरकार संबेदन सिल रहाई को बतानुख रिभून बहुमोखी क्यांपस पालपा का क्यांपस प्रमुक टंक प्रसाद भट्राईले बग्नास काली भीत्र रहाई सायत्य संगम को बांगमय मा योगदान प्रहेको बतान फा लेखक तथा सर्जक राम गेवाली ले एस कृति लाई प्रकासन मा ल्यायको मा धन्यवाद तथा बधाई दिनुभाय को थियो इने समाचार संगसंगे एती बिला हामे बुद्ध समाचार को अंतियमा अइपुगे कास हो अंतियमा मुख्य समाचार चालू आर्थिक बर्स सकीना अब 27 दिन बांकी हाल समा एक खर्ब चालेस अर्ब सूर करूर 45 लाग मात्रे पुजिगत खर्च सरकारले अपेक्ष्या कृत्रूप मा बिकास निर्मार को काम मा खर्च गर्न सकीना बोच्वल उप महानगर पालिका द्वारा क्रेसी उपस थोग बजार मा अनुगमन फॉलफुल को नमना संकलन गरिरा प्रयोक्षाला मा परिक्षन रह तांसिर नगर पालिका कु आगामी आर्थिक बर्स उना नसी अवसिकु निधित था कारेक्रम नगर सभामा पिस हवस्त बुद्ध समाचार सक्यो समाचार उनिट का हामी सभै जना बिदा चाहांचो बिदा दिन होश बुद्ध समाचार का साथ नम्मेनी रेडी मिक्स कंक्रीट प्राली